तो मैं अभी बातचीत करने जा रहा हूँ, जैसे कि कहा learning enhancement and acceleration programme को लेकर के, जो कि कक्षा चार और पाँच के लिए चलाया जा रहा है।
डॉक्टर फैयाज, एक आपसे अनुरोध है कि प्लीज़ अपना वीडियो ऑन कर लीजिए।
ओके, एक जी शुक्रिया। तो जैसे मैंने कहा कि learning enhancement and acceleration programme जो कक्षा चार पाँच के लिए चलाया जा रहा है, उसके लिए मैं अभी थोड़ी देर बातचीत करूँगा। ये कार्यक्रम कक्षा चार पाँच के लिए चलाया जा रहा है। तो सबसे पहले ये सवाल आता है कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। हम देख रहे हैं कि पिछले दो वर्षों से जब कोविड महामारी की हुई और उसमें स्कूल बंद हुए तो बच्चों को, बच्चों का स्कूल आना बंद हो गया, बच्चे को इनपुट मिलना बंद हो गया। बहुत सारे बच्चे जो कक्षा चार पाँच में हैं उनको वो ऐसे हैं जो सिर्फ एक से दो साल तक ही वो स्कूल में अपना समय बिता पाए, उनको शैक्षणिक गतिविधियों में शामिल हो पाए। जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई, उसमें भी ये बहुत महत्वपूर्ण तरीके से और हाईलाइट किया गया कि बच्चे का फाउंडेशनल लर्निंग को इम्प्रूव किया जाना चाहिए, बच्चों के बुनियादी कौशल को मजबूत किया जाना चाहिए। नैस का रिजल्ट हम देख सकते हैं कि उसमें भी जो है ना ये दिखा दिख रहा है कि हमारे राज्य में जो है लगभग कक्षा तीन के लगभग उनचालीस प्रतिशत बच्चे ही अपने या तैंतीस परसेंट भाषा में और उनचालीस प्रतिशत बच्चे जो है गणित में जो अपने कक्षा का, अपनी कक्षा का जो पाठ्यक्रम है उसको सॉल्व कर पा रहे हैं। ये नंबर बहुत हद तक सिमिलर है कक्षा पाँच में भी। असर भी कुछ इसी तरह का ट्रेंड दिखाता है कि बच्चों के बुनियादी कौशल को मजबूत करने की ज़रूरत है। ये अलग-अलग डेटा, अलग-अलग आंकड़े हमें बताते हैं कि कक्षा चार पाँच में फाउंडेशन लिटरेसी न्यूमरेसी को मजबूत किया जाना जो बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए हमने माने हमने जो एक लक्ष्य रखा है कि बच्चे के बुनियादी कौशल को मजबूत किया जाए, भाषा में बच्चे जो है अपने किसी भी पाठ को आसानी से धारा प्रवाह पढ़ सके और गणित की जो दक्षताएँ हैं उसको हासिल कर सके। इस पूरे हासिल करने में शिक्षक उनके बुनियादी कौशल को मजबूत करने के लिए शिक्षक उनकी मदद करेंगे और उनके लिए जो मौजूदा स्तर है, बच्चों का जो मौजूदा जो करंट लर्निंग लेवल है उसको ध्यान में रखते हुए उनको सही और उचित गतिविधि उनके साथ करेंगे। और इस पूरे प्रक्रिया में जो सिस्टम है, ये जो व्यवस्था है, वो मॉनिटरिंग और उनके एकेडमिक सपोर्ट के माध्यम से उनकी सहायता करेंगे। इसके कुछ प्रमुख घटक हैं कि लक्ष्य क्या है। तो सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले सभी बच्चे कक्षा चार और पाँच के जो सभी बच्चे हैं वो इसमें शामिल होंगे।
और बच्चों की बुनियादी कौशल को मजबूत करने के लिए शिक्षक बच्चों के, जैसे मैंने कहा कि बच्चों के जो करंट मौजूदा स्तर है पढ़ने और गणित करने के, उनको ध्यान में रखते हुए उनके साथ गतिविधि करेंगे, उनके साथ इनपुट देंगे और ये ख्याल रखेंगे कि ये जो डेडिकेटेड टाइम है, ये इस वक्त जो है जो पाठ्यक्रम है, जो कक्षा का जो पूरी करिकुलम है, उसको ना पढ़ाया जाए, जो बल्कि बच्चों के बुनियादी कौशल को मजबूत करने के लिए इनपुट दिए जाए। शिक्षकों को इस पूरे सहायता के लिए शिक्षकों को एक निर्देशिका दी जा रही है ताकि वो समझ सके कि कौन सी गतिविधि कब और कितने समय के लिए करनी है। ये बहुत ही सप्ताहवार है और दैनिक के हिसाब से बताया गया है कि कौन सी गतिविधि कितने समय के लिए और कब की जानी है। इसकी अवधि जो है, ये जो गतिविधि की जाएंगी हर दिन जो है भाषा के, के लिए एक घंटा और गणित के लिए एक घंटा निर्धारित किया गया है। और ये उम्मीद की जा रही है कि बच्चों के बुनियादी कौशल को, मैं बार बार कह रहा हूँ कि बुनियादी कौशल को मजबूत करने के लिए जो सप्ताहवार और दैनिकवार जो है जो गतिविधियां निर्धारित की गई हैं, जो सुझाव दिए गए हैं, उसके हिसाब से अगर गतिविधि करेंगे तो ज़रूर हम अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। इसके लिए दो दिवसीय एक प्रशिक्षण जो है निर्धारित किया गया है, जो कि सितंबर और अक्टूबर के माह में प्रथम टीम के द्वारा दिया जाएगा। ये ये जो प्रशिक्षण है ब्लॉक स्तर पे होगा और फिर बाद के सत्रों में जो है ना वर्चुअली हर महीने एक बैठक, समीक्षा बैठक की जाएगी और इनपुट दिया जाएगा और ये बातचीत रखी जाएगी कि आगे के लिए क्या हमारी रणनीति होगी। और जैसे कि कहा है कि इस पूरे इस, इस प्रोग्राम को क्रियान्वयन करने के लिए, सफलतापूर्वक आगे ले जाने के लिए सरकार की तरफ से और प्रथम की तरफ से सपोर्ट किया जाएगा, लगातार सपोर्ट दिया जाएगा और जो भी इनपुट प्रदान किया जाएगा वो आ, कार्यक्रम की बेहतरी के लिए यूजफुल होगा। इस भाषा और गणित की कक्षाओं में जो गतिविधियां हैं इसके लिए कुछ निर्धारित जो फाउंडेशनल लिटरेसी न्यूमरेसी के लिए जो डोमेन है, जो दक्षताएं हैं, उसमें महत्वपूर्ण जो दक्षताएं हैं उस पर काम किया जाएगा हर दिन। इसके लिए डिटेल जो निर्देशिका में दी गई है, लेकिन मैं बातचीत करूंगा चूंकि पिछले दो वर्षों से हमने देखा है कि बच्चों को उस तरह का इनपुट नहीं मिल पाया है जो ज़रूरत थी। तो एक वार्म अप एक्टिविटी, कक्षा की शुरुआत वार्म अप एक्टिविटी से की जाएगी जो कि शारीरिक और उनके सामाजिक भावनात्मक दक्षताओं से जुड़ी होंगी। इस पे बहुत सारी बहुत सारा बातचीत, अलग अलग तरीके से बातचीत होगी। कुछ फ़िज़िकल एक्टिविटी भी की जाएगी। फिर मौखिक भाषा को डेवलप करने के लिए, भाषा विकास के लिए अलग अलग वो कैलेंडर से हो या चित्र से हो या किसी विषय पे हो, बातचीत की जाएगी। कहानी से रिलेटेड भी बहुत सारे, जो बच्चे पढ़ना जानते हो या पढ़ना नहीं जानते हो, उनके साथ कहानी के साथ गतिविधि होगी ताकि उनका जो है वो धारा प्रवाह पढ़ भी सके, समझ के साथ धारा प्रवाह पढ़ सके। और जब अभी बातचीत भी हो रही है कि बच्चे का एक रीडिंग फ्लुएंसी जो है वो उनकी में गति आ सके, इस पे काम किया जाएगा। साथ ही ज़रूरी है कि पढ़ने के लिए शब्दों को को का, का को विकसित करना, शब्द भंडार बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। जितना शब्द भंडार बढ़ेगा समझ के साथ उनके पढ़ने की दक्षता और बढ़ेगी। इसके लिए शब्द भंडार की गतिविधि और ध्वनि चेतना की गतिविधि की जाएगी और फिर लेखन की गतिविधि तो साथ में चलेगी ही। ये जो अलग अलग दक्षताएँ हैं ये बच्चों के साथ हर रोज की जाएँगी। इसके लिए विस्तार से निर्देशिका में दिया गया है और प्रशिक्षण में भी इसे बातचीत होगी। ये एक इसके रूपरेखा के तौर पे हमने एक स्क्रीनशॉट में दिखा रहे हैं कि ये इस तरह का दिख रहा है। ये प्रतिदिन के हिसाब से गतिविधियों का बंटवारा किया गया है। सभी शिक्षकों को ये प्रिंट फॉर्म में मिलेगा। ठीक उसी तरीके से भाषा में भी, ये सॉरी गणित में भी जो है, जो गणित के मुख्य और बुनियादी कौशल हैं उनको मजबूत करने के लिए कुछ अलग-अलग तरह की गतिविधियाँ हर रोज की जाएँगी, जिसमें गणितीय बातचीत जो है बहुत ज़रूरी है। वो गणितीय बातचीत जो है मूर्त से अमूर्त की तरफ, परिचित से अपरिचित की तरफ, ठोस से एब्स्ट्रैक्ट की तरफ ले जाने में सहायता प्रदान करेंगी। फिर ये गिनती भी जो है, गिनती का के जो गणना है, ये हम फोकस करेंगे कि सिर्फ नंबर रिकॉग्निशन नहीं हो बल्कि नंबर नॉलेज हो, बच्चों को संख्या ज्ञान हो। संख्या पहचान के साथ संख्या ज्ञान पे भी फोकस करने की जरूरत है ताकि उनका आधार मजबूत हो सके। इसके बाद कुछ अन्य दक्षताओं पे भी काम होगा। साथ में हर रोज जो है कक्षा में साधारण शाब्दिक सवाल पे बातचीत करना जरूरी है। हम देख रहे हैं कि बच्चे बहुत ज्यादा जो है न्यूमेरिकल सवाल को तो हल कर लेते हैं, लेकिन जब शाब्दिक सवाल बच्चा पढ़ने भी लगते हैं, लेकिन शाब्दिक सवाल को हल करने में उन्हें कठिनाई महसूस होती है। इसलिए इसमें फोकस किया गया है कि बच्चे शाब्दिक सवाल को समझें, पढ़ें और हल करें। इसके लिए भी एक निर्देशिका है और डिटेल में प्लानिंग बताई गई है कि कब कौन सी गतिविधि की जानी है। आ, इस पूरे कार्यक्रम को सफलतापूर्वक ले जाने के लिए मेंटोरिंग होगी और समीक्षा बैठक की जाएँगी प्रथम की तरफ से, और सरकारी शैक्षणिक रिसोर्स ग्रुप बनाया गया है उसकी तरफ से भी ब्लॉक स्तर पे ये समीक्षा बैठक होंगी और प्रथम के सदस्य भी जो है ऑन साइट विजिट करके अपनी तरफ से जो सुझाव होंगे वो प्रदान करेंगे।
स्कूल में लीप के लिए जो एक जो कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, उसके लिए एक मूल्यांकन की व्यवस्था है। ये मूल्यांकन यूपी सरकार की मौजूदा जो डेटा बेस प्रणाली है, उसी को ध्यान में रख करके, उसी को अलाइन करते हुए, अलग से नहीं की जा रही है, लेकिन उसी को अलाइन करते हुए बच्चे का मूल्यांकन किया जाएगा। साथ में इस बात को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि बच्चे अगर प्रोग्रेस कर जाते हैं तो उस प्रोग्रेस प्रगति कर जाते हैं तो उसको ध्यान में रखते हुए हम अपनी गतिविधि को बार-बार बदलते रहें। बच्चे को उस तरह की गतिविधि जाए ताकि उनको सीखने का मौका मिले, बच्चा जो कुछ सीख चुका है उससे आगे की गतिविधि जाए। इसलिए बच्चों का मौजूदा स्तर को समझना, बार-बार समझना बहुत ही ज़रूरी और लाभदायक होगा। और ये भी सुझाव के तौर पे और ये बातचीत हो रही है कि एक बार ये कार्यक्रम अगर शुरू हो जाता है और स्थिर हो जाए तो फिर थर्ड पार्टी की तरफ से इसका मूल्यांकन किया जाए ताकि आगे के भविष्य में जो है ना पाठ्यक्रम को और मजबूती और प्रभावशाली बनाया जा सके। ये थर्ड पार्टी हमें ये जो असेसमेंट होगा हमें यू-, अ, मदद करेगा। हम इस पूरे लीप के जो कार्यक्रम हैं उसको दो चरण में बांट रहे हैं। पहले चरण में 40 जिले जनपद के जो स्कूल हैं उनको दो दिवसीय ट्रेनिंग दिया जाएगा और फिर दूसरा चरण जो है वो 35 जिले में इस पूरे प्रोग्राम को लागू किया जाएगा। इस तरह हम सभी 75 जिलों में, जनपदों में इस कार्यक्रम को सफलतापूर्वक ले जाएंगे। आप लोगों से ये आशा है कि इस पूरे कार्यक्रम में जो लक्ष्य हैं उसको समझें और उसके हिसाब से जो हमारे शिक्षक हैं बच्चों को, बच्चों की बुनियादी कौशल को मजबूत करने के लिए जो भी निर्धारित सुझाव दिए गए हैं, जो भी गतिविधियां सुझाव के तौर पे दी गई हैं उसको करें। हम, हम आशा करते हैं कि ये कार्यक्रम के अंत तक सभी बच्चे, सभी बच्चों का बुनियादी कौशल मजबूत होगा, वो भाषा का बुनियादी कौशल हो या गणित का बुनियादी कौशल हो, मजबूत होगा और हम सफलतापूर्वक इस कार्यक्रम को आगे ले जाने में सफल होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।